दोस्तों, budget 2023 में जो income tax slabs हैं उनके अंदर कुछ रियायत दी गई है और ये जो रियायत दी गई है ये खाली न्यू रेजीम के अंदर दी है। ये तो हम सभी लोगों को पता है कि दो टाइप की रेजीम्स हम फॉलो कर सकते हैं, दोनों में से इनफैक्ट कोई भी चूज कर सकते हैं, old regime versus new regime. तो ये जितनी भी एक्स्ट्रा एग्जेम्पशन मिली है वो खाली न्यू रेजीम के अंदर मिली है। तो अब एक और बहुत बड़ा सवाल उठ जाता है कि जो ओल्ड रेजीम लोग फॉलो कर रहे थे क्या उनको अब न्यू रेजीम पे शिफ्ट कर जाना चाहिए? दोनों में से कौन सी बेटर होने वाली है, यही हम इस वीडियो के अंदर आंसर करने वाले हैं। काफी सारे इनफैक्ट लोगों को कंफ्यूजन भी है। फॉर एग्जाम्पल, जो स्टैंडर्ड डिडक्शन की फाइनेंस मिनिस्टर ने बात की कि 15.5 लाख के ऊपर 52,500 का बेनिफिट होगा, तो काफी लोग सोच रहे हैं कि 15.5 लाख के ऊपर ही स्टैंडर्ड डिडक्शन जो न्यू रेजीम के अंदर मिलेगा वो 52,500 का मिलेगा। जी नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये 52,500 का एग्जैक्टली मतलब क्या है, हम इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं। मैं आपको साथ में एक Calculator दे दूंगा एक्सेल का, जिसके अंदर आप पूरी अपनी कैलकुलेशन कर सकते हैं। आपकी इनकम के हिसाब से आप कितने डिडक्शंस प्लान करेंगे अगर आप ओल्ड रेजीम में जाते हैं, उस हिसाब से आपको ओल्ड रेजीम बेटर होने वाली है या फिर न्यू रेजीम बेटर होने वाली है। वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है, काफी वैल्यू ऐड होने वाला है, बने रहिए। तो दोस्तों, सबसे पहले तो हम स्लैब्स की बात कर लेते हैं। ओल्ड रेजीम और न्यू रेजीम के अंदर किस तरीके के स्लैब्स आए हैं। देखिए, यहाँ पे भी इनफैक्ट काफी कंफ्यूजन हो गई है लोगों को, क्योंकि अब बहुत मल्टीपल कॉम्बिनेशन हमारे पास बन के आ रहे हैं। 0 टू 2.5 लाख का एक स्लैब बनता है, जैसे कि फिर 2.5 टू 5 का एक स्लैब बनता है ओल्ड रेजीम में। नए रेजीम में 0 टू 3 लाख का एक स्लैब बन जाता है, 3 टू 6 लाख का एक स्लैब बन जाता है। तो अब हमें कैलकुलेशन करनी होगी 0 टू 2.5 के लिए, फिर 2.5 से 3 के लिए, फिर 3 टू 5 के लिए, फिर 5 टू 6 के लिए। तो हर कॉम्बिनेशन में जिस भी आप स्लैब में फॉल करते हैं तो आपको न्यू रेजीम बेटर होने वाली है या फिर ओल्ड रेजीम बेटर होने वाली है, ये अब हम इस Calculator से देख लेंगे। आप अपनी कोई भी इनकम हो इसके अंदर डालिए, जितनी भी आप डिडक्शंस प्लान कर रहे हैं वो इसके अंदर डालिए, सारा आपको ये कैलकुलेट करके दे देगा। देखिए, अगर हम पहले स्लैब्स की बात करें तो old tax slabs की हम क्विकली बात कर लेते हैं। अगर आपकी इनकम 0 टू 2.5 लाख में आती है, यानी कि आपकी जो टैक्सेबल इनकम है वो 0 टू 2.5 लाख में आती है, तो 0% टैक्स रेट है, यहाँ पे कोई कंफ्यूजन नहीं है। 2.5 लाख से 5 लाख में यहाँ पे थोड़ी सी शायद लोगों को कंफ्यूजन हो जाती है और यही कंफ्यूजन न्यू रेजीम में भी हो सकती है। 2.5 लाख से 5 लाख के बीच में अगर आपकी सैलरी आती है, इनकम आती है, नेट टैक्सेबल इनकम, तो 0% टैक्स लगेगा अगर आपकी net taxable income less than 5 lakh हो जाती है तो। लेकिन अगर आपकी net taxable income more than 5 lakh हो जाती है, मान लीजिए 8 लाख है, 9 लाख है, तो आपका ऑब्वियसली हर स्लैब पे कुछ ना कुछ टैक्स रेट लगेगा। तो उसमें से जो 2.5 लाख से 5 लाख का स्लैब बनेगा उसमें आपका 5% का टैक्स रेट लगेगा। 5 टू 10 लाख पे 20% का टैक्स रेट है, मोर देन 10 लाख पे 30% का टैक्स रेट है। अब आ जाते हैं हम अपने न्यू रेजीम पे, जो budget 2023 में नए टैक्स स्लैब्स डिक्लेयर करे गए हैं।
उनके हिसाब से जीरो टू थ्री लैक्स में अगर आपकी इनकम आती है तो जीरो परसेंट टैक्स रेट है, कोई कंफ्यूजन नहीं है यहाँ पे। अब बात करते हैं थ्री टू सिक्स लैक्स की। थ्री टू सिक्स लैक्स में अगर आपकी नेट टैक्सेबल इनकम आती है तो जीरो परसेंट टैक्स रेट हो जाएगा, क्योंकि नेट टैक्सेबल इनकम आपकी लेस देन सेवन लाख है। लेकिन अगर आपकी net taxable income more than seven lakh है, यानी कि आठ लाख है, नौ लाख है, दस लाख है, तो जो थ्री टू सिक्स लाख वाला ब्रैकेट होगा उस पे आपका पांच परसेंट का टैक्स रेट लग जाएगा। सिमिलरली अगर हम सिक्स टू नाइन लाख के ब्रैकेट की बात करें तो आपका टैक्स रेट जीरो परसेंट हो जाता है अगर आपकी net taxable income less than seven lakh हो जाती है तो। ये टैक्स रेट दस परसेंट होगा अगर आपकी net taxable income more than seven lakh होती है तो। इसको इनफैक्ट हम एग्जांपल से भी समझेंगे, कोई कंफ्यूजन नहीं रहेगा। नाइन टू टेन लाख पे हमारा जो टैक्स रेट है वो फिफ्टीन परसेंट हो जाता है, ट्वेल्व टू फिफ्टीन लाख पे ट्वेंटी परसेंट हो जाता है, मोर देन फिफ्टीन लाख पे थर्टी परसेंट हो जाता है। चलिए अब हम एग्जाम्पल से समझ लेते हैं, हर स्लैब की बात करेंगे इनफैक्ट। तो यहाँ पे मैंने डिफरेंट इनकम रेंज बना दी है, हर रेंज के हिसाब से आपका जिस भी रेंज में आपकी इनकम आती है आप यहाँ पे ये वैल्यूज डाल सकते हैं। आपको ये जो येलो कलर से आप इनपुट्स देख रहे हैं ये सारे इनपुट्स आप चेंज कर सकते हैं। सिमिलरली यहाँ पे आप डिडक्शंस भी प्लान कर सकते हैं। जो भी आपका Old Tax Regime में अगर आप मान लीजिए कोई इन्वेस्टमेंट करते हैं, जैसे कि सेक्शन एट्टी सी के अंदर डेढ़ लाख तक का हमको टैक्स डिडक्शन मिल जाता है। एट्टी डी के अंदर अगर आप मेडिकल इंश्योरेंस प्लान करते हैं उसके अंदर आपको मिल जाता है। होम लोन इंश्योरेंस का इंटरेस्ट पे करीब दो लाख तक का आपको टैक्स डिडक्शन मिल जाता है। तो ये सारे जितने भी डिडक्शंस हैं वो आप यहाँ पे अपना डाल सकते हैं। यहाँ पे आप टोटल डिडक्शंस डालिएगा अपना। यहाँ पे देखिए स्टैंडर्ड डिडक्शन तो पचास हजार अवेलेबल है ही ओल्ड रिजीम के अंदर। इसके अलावा स्टैंडर्ड डिडक्शन के अलावा जो भी आप टैक्स प्लानिंग कर रहे हैं वो आप यहाँ पे इनपुट्स डाल सकते हैं। न्यू रेजीम की अगर हम बात करें तो पचास हजार का स्टैंडर्ड डिडक्शन यहाँ पे भी दे दिया गया है। यहाँ पे आपको कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। काफी लोग सोच रहे हैं कि पंद्रह लाख पचास हजार के ऊपर जिनकी सैलरी होगी उन्हीं को स्टैंडर्ड डिडक्शन मिलेगा। जी नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। एक बात और मैं बता दूं इनफैक्ट आपको यहाँ पे, ये जो भी हम tax calculation कर रहे हैं इसके अंदर हमने सरचार्ज और सेस नहीं लिया है। इस Calculator का मेन मकसद है कि हमें यह समझ में आ जाए कि हमारे लिए ओल्ड रेजीम बेटर है या फिर न्यू रेजीम बेटर है। तो यहाँ पे अगर हम वैल्यूज डालें जीरो टू टू पॉइंट फाइव लाख में, मान लीजिए किसी की सैलरी टू पॉइंट फोर लैक्स है, तो यहाँ पे स्टैंडर्ड डिडक्शन पचास हजार का तो डेफिनेटली मिलना ही है। एक्स्ट्रा डिडक्शन मान लीजिए कोई बिल्कुल भी प्लान नहीं करता है, कोई भी इन्वेस्टमेंट नहीं की है, तो भी obviously taxable income less than two point five lakh आ रही है, टैक्स स्लैब्स के हिसाब से जीरो परसेंट टैक्स लगेगा, कोई कंफ्यूजन नहीं है। सिमिलरली यहाँ पे न्यू रेजीम के हिसाब से भी जीरो परसेंट ही टैक्स लगेगा, क्योंकि सात लाख तक तो कोई टैक्स लगना ही नहीं है न्यू रेजीम के अंदर। तो कौन सा बेटर हुआ? Both are better, both are because equally good. अब 2.5 लाख से 3 लाख की अगर हम बात करें, मान लीजिए किसी की सैलरी 2.7 लाख है, तो स्टैंडर्ड डिडक्शन तो यहाँ पे पचास हजार का ही मिल जाता है, और साथ में अगर एक्स्ट्रा डिडक्शन जीरो ही करें हो तो भी हमारी net taxable income less than 2.5 lakh आ जाती है, तो भी हमारा टैक्स जीरो बनता है। इनफैक्ट न्यू रेजीम में भी हमारा टैक्स जीरो बनेगा, लेस देन सेवन लाख पे ऑब्वियसली हमारा जीरो ही बनेगा। Both are equally good. Three to five lakh का अगर हम केस देखें, अगर मान लीजिए किसी की सैलरी 4.8 लाख है, तो स्टैंडर्ड डिडक्शन भी पचास हजार का है, एक्स्ट्रा डिडक्शन कोई भी नहीं करे हैं, तो यहाँ पे भी लेस देन हमारी फाइव लाख की टैक्सेबल इनकम बन जाती है, जीरो टैक्स लगेगा, कोई कंफ्यूजन नहीं है। यहाँ पे भी लेस देन सेवन लाख है तो कोई कंफ्यूजन नहीं है, यहाँ पे भी जीरो टैक्स लगेगा न्यू रेजीम में भी, बोथ आर इक्वली गुड. अब देखिए यहाँ से थोड़ा सा सिनेरियो चेंज होना शुरू हो जाता है। जैसे ही आपका इनकम ब्रैकेट फाइव लाख के ऊपर जाता है तो न्यू रेजीम और ओल्ड रेजीम के बारे में हमें थोड़ा सा केयरफुल होना पड़ता है। 5.8 लाख अगर आपकी इनकम है, स्टैंडर्ड डिडक्शन तो पचास हजार मिल जाएगा। मान लीजिए एक्स्ट्रा डिडक्शन कोई भी इन्वेस्टमेंट नहीं की, कोई भी डिडक्शन क्लेम ही नहीं किया, मान लेते हैं यहाँ पे जीरो हो गया, तो देखिए आपका old tax slab के हिसाब से यहाँ पे टैक्स बन गया अट्ठारह हजार पांच सौ बन गया। लेकिन न्यू रेजीम में ये जीरो ही है। क्यों? क्योंकि सात लाख तक कोई टैक्स नहीं है, कोई सा भी टैक्स ब्रैकेट हो। यहाँ पे न्यू रेजीम बेटर हो जाती है। लेकिन अगर हम ओल्ड रेजीम में जाएं तो इस टैक्स को बड़े प्यार से जीरो किया जा सकता है, क्योंकि हम यहाँ पे एक्स्ट्रा डिडक्शंस आराम से प्लान कर सकते हैं। सीधा हम यहाँ पे पचास हजार की मान लीजिए अगर एक्स्ट्रा डिडक्शंस क्लेम कर लेते हैं तो ये जीरो हो जाता है हमारा टैक्स। अब सिक्स टू सेवन लाख में भी आ जाते हैं। यहाँ पे भी देखिए अगर हम एक्स्ट्रा डिडक्शंस क्लेम करेंगे तभी हमारा टैक्स जीरो हो सकता है। अगर हमने मान लीजिए दो लाख की डिडक्शंस क्लेम कर ली तो भी हमारा टैक्स जीरो हो गया। और ऑब्वियसली न्यू रेजीम के अंदर भी हमारा टैक्स जीरो है, क्योंकि अप टू सेवन लाख हमारा टैक्स जीरो हो जाता है। तो यहाँ पे बोथ आर इक्वली गुड. लेकिन यहाँ पे बाई चांस आपने स्टैंडर्ड डिडक्शंस क्लेम कम करी, मान लेते हैं आपने पचास हजार की ही करी, तो क्या होगा? तो देखिए यहाँ पे आपका टैक्स बन जाएगा। इस केस में न्यू रेजीम बेटर हो जाएगा। तो एक बात हमें देखनी है कि न्यू रेजीम तो आप ब्लाइंडली चूज कर सकते हैं अगर आपकी इनकम 7.5 लाख तक है तो। क्यों? क्योंकि मान लीजिए अगर आपकी इनकम यहाँ पे मान लेते हैं, in fact next tax bracket में हम चले जाते हैं, सात लाख पचास हजार की हम यहाँ पे ले लेते हैं इनकम, तो देखिए आपका एक्चुअली जो नेट टैक्सेबल इनकम हुई वो सात लाख के अंडर अंडर आ गई, क्योंकि आपको यहाँ पे पचास हजार का तो स्टैंडर्ड डिडक्शन मिल गया न्यू रेजीम के अंदर, तो भी आपका टैक्स जीरो बन गया। और साथ में आपने अगर एक्स्ट्रा डिडक्शंस भी दो लाख के क्लेम कर लिए थे तो आपका नेट टैक्सेबल इनकम यहाँ पे भी पांच लाख के नीचे आ गई ओल्ड रेजीम के अंदर, तो यहाँ पे भी आपका जो टैक्स है वो जीरो बन गया। सो ओल्ड रेजीम के अंदर देखिए आपका टैक्स जीरो या फिर कम से कम तब होगा जब ज्यादा से ज्यादा आप इन्वेस्टमेंट करेंगे, ज्यादा से ज्यादा डिडक्शंस लेंगे। और न्यू रेजीम के अंदर आपको ऐसा कुछ प्लान करने की जरूरत नहीं है। आपके पास जो भी पैसा आ रहा है, जो भी पैसा आपकी सेविंग हो रही है जीरो टैक्स की वजह से, वो सीधा सीधा पैसा आप खर्चे के लिए यूज कर सकते हैं, उसको इन्वेस्ट करने के लिए यूज कर सकते हैं, because you have slightly more money in your hand. You don't have to plan investments as per the government. यानी कि जो गवर्नमेंट कह रही है जहां पे सेविंग्स आपको करनी चाहिए वहां करना कोई जरूरी नहीं है। आप अपने हिसाब से उस पैसे को म्यूचुअल फंड में डालिए, स्टॉक्स में डालिए, जहां मन करता है वहां डालिए। अब बात करते हैं सेवन टू नाइन लाख की। सेवन टू नाइन लाख में हमने एक तो साढ़े सात लाख वाला एग्जाम्पल लिया, लेकिन अगर हम यहाँ पे साढ़े आठ लाख ले लेते हैं, आठ लाख पचास हजार ले लेते हैं, तो देखिए यहाँ पे हमारा टैक्स बन गया thirty two thousand five hundred का ओल्ड रेजीम के अंदर। हमारा यहाँ पे थर्टी फाइव थाउजेंड का टैक्स बना न्यू रेजीम के अंदर, तो ओल्ड रेजीम बेटर हो गई क्योंकि यहाँ पे हमने डिडक्शंस काफी क्लेम कर लिए दो लाख के। लेकिन अगर इस बंदे ने खाली डेढ़ लाख का ही किया होता डिडक्शन बेसिकली मान लीजिए खाली 80 सी के अंदर इसने क्लेम किया होता तो एक लाख पचास हजार हम मान लेते हैं, तो यहाँ पे देखिए 42,500 हो जाता Old Tax Slab के अंदर, और यहाँ पे 35,000 हो जाता न्यू रेजीम के अंदर। तो देखिए न्यू रेजीम बेटर हो जाती। सो 7 लाख के ऊपर आपकी जितनी भी इनकम है यहाँ पे ओल्ड रेजीम बेटर होगी या फिर न्यू रेजीम बेटर होगी, ये डिपेंड करेगा कि आपने कितनी डिडक्शंस क्लेम करी हैं। तो यहाँ पे आप कोई भी इनफैक्ट एग्जांपल ले सकते हैं। मैं यहाँ पे 12 से 15 लाख वाला एक एग्जांपल ले लेता हूं। मान लीजिए किसी की सैलरी 14 लाख रुपए है, 3 लाख के उसने अगर डिडक्शंस क्लेम कर लिए तो 1,27,500 का टैक्स बन गया। यहाँ पे नए स्लैब के हिसाब से देखें तो 1,20,000 ही बना, तो न्यू रेजीम बेटर हो गई। लेकिन अगर ये 4 लाख के यहाँ पे डिडक्शंस क्लेम कर लेता तो कितना टैक्स बनता, तो देखिए 97,500 का बनता, यहाँ 1,20,000 का बनता, तो ओल्ड रेजीम बेटर हो जाती। लेकिन एक बात और हमें ध्यान से समझनी होगी, ये जो डिडक्शंस है ना, ये 4 लाख के क्लेम करने बड़े मुश्किल होते हैं प्रैक्टिकली हम बात करें तो। 1.5 लाख का तो हर कोई कर लेता है सेक्शन 80 सी के अंदर, सेक्शन 80 डी के अंदर मेडिकल इंश्योरेंस में भी 50,000 तक की आप कर सकते हैं, वो भी मैं मान लेता हूं, चलो 2 लाख तो बड़े आसान हो गए। कुछ लोग एनपीएस में भी 50,000 एक्स्ट्रा डाल देते हैं तो और 2.5 लाख हो गए। फिर यहाँ पे अगर आपने होम लोन नहीं लिया है तो 4 लाख तक की डिडक्शन प्लान करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। और एचआरए एग्जेम्पशन से भी आपको ज्यादा फायदा नहीं होता है जब से ये रूल आ गया है कि 50% of your salary should be your basic salary. तो वो जो हमारी जो 3 कंडीशन होती है एचआरए एग्जेम्पशन में क्लेम करने की टैक्स डिडक्शन, उसमें आप बहुत ज्यादा एचआरए एग्जेम्पशन नहीं क्लेम कर पाते हैं। तो आपका ये जो हायर टैक्स डिडक्शन है उसके लिए आपके पास होम लोन होना बहुत जरूरी है। अगर आपका होम लोन इंटरेस्ट आप भर रहे हैं तो आप ये ज्यादा डिडक्शन क्लेम कर पाएंगे, उस केस में आपके लिए ओल्ड रेजीम बेटर हो सकती है। अदरवाइज ज्यादातर आप देखेंगे कि न्यू रेजीम बेटर हो जाती है अगर आपके ज्यादा डिडक्शन क्लेम नहीं हो पा रहे हैं तो। और ये जो भी हमने एक्स्ट्रा डिडक्शंस की बात करी, हमने इनफैक्ट यहाँ पे टोटल डिडक्शंस ले ली हैं। ये आपके एचआरए एग्जेम्पशन भी हो सकती है, लॉस फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी हो सकती है, सेक्शन 80 सी और 80 डी के अंदर, इनफैक्ट ये मैंने यहाँ पे डी लिख दिया है, ये 80 सी है, तो 80 सी और 80 डी के अंदर आपकी जो भी एग्जेम्पशंस हैं वो आप क्लेम कर सकते हैं। इसके अलावा भी आपने किसी एनजीओ को डोनेट किया, जो भी आपके टैक्स एग्जेम्पशंस हैं आप सारी की सारी यहाँ पे Calculator के अंदर डाल दीजिए। ये आपको क्लियरली बता देगा आपके इनकम लेवल के हिसाब से कि आपको ओल्ड रेजीम बेटर पड़ रही है या फिर न्यू रेजीम बेटर पड़ रही है। सो इस Calculator का लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, इसको यूज करके आप डेफिनेटली आसानी से डिसाइड कर सकते हैं कि ओल्ड रेजीम आपके लिए बेटर है या फिर न्यू रेजीम बेटर है। लेकिन इसके साथ साथ एक और हमारे पास बड़ा सवाल आता है कि ओल्ड रेजीम से अगर हमने न्यू रेजीम में शिफ्ट कर लिया तो क्या हम वापस से ओल्ड रेजीम अगले साल जा पाएंगे? जी हाँ, अगर आप सैलरीड क्लास हैं तो आप इनके बीच में कभी भी चूज कर सकते हैं। किसी भी फाइनेंशियल ईयर में आप न्यू रेजीम सेलेक्ट कर सकते हैं, उसके नेक्स्ट ईयर में आप ओल्ड रेजीम सेलेक्ट कर सकते हैं एंड वाइस वर्सा।
लेकिन अगर आपकी बिजनेस इनकम है किसी भी फॉर्म में, चाहे आप फ्रीलांसर काम करते हैं, यानी कि आप हो सकता है कहीं से सैलरी भी ड्रॉ कर रहे हो और साथ में कोई फ्रीलांस प्रोजेक्ट से आपको कोई बिजनेस इनकम आती है, या फिर अगर आपकी कोई कंसल्टेंसी की इनकम आती है, ये सारी इनकम आपकी बिजनेस इनकम के अंदर आ जाती है। या फिर आप बिजनेसमैन हैं, कोई प्रोफेशनल हैं, जो भी बिजनेस इनकम अर्न करता है उसके पास खाली एक ही बार लाइफ टाइम में चॉइस है रिजाइम पे वापस जाने का। यानी कि अगर आपने एक बार New Tax Regime सेलेक्ट कर ली तो आप ओल्ड रेजीम पे एक ही बार जा सकते हैं, उसके बाद आपको मौका नहीं मिलेगा। दूसरा, Budget 2023 में एक और इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट था, फाइनेंस मिनिस्टर ने डिक्लेयर किया कि जो न्यू रेजीम है वो डिफॉल्ट रेजीम मानी जाएगी। यानी कि अगर आपको ओल्ड रेजीम सेलेक्ट करनी है तो आपको डिफरेंट फॉर्म फिल करना पड़ेगा, डिफॉल्ट फॉर्म न्यू रेजीम का होगा। तो इस बात से तो एकदम क्लियर है कि गवर्नमेंट न्यू रेजीम को लेके आना चाहती है। आने वाले टाइम में हो सकता है ओल्ड रेजीम धीरे-धीरे खत्म ही हो जाए। इसी के साथ इस वीडियो को एंड करते हैं। I hope इससे काफी वैल्यू ऐड आपको मिला होगा और मेरे ख्याल से काफी आपको नई इंफॉर्मेशन मिली होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसको लाइक और शेयर जरूर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेंबर्स के साथ। I am sure सभी लोगों को बहुत कंफ्यूजन है ये कौन सा टैक्स स्लैब में कितना हमारा टैक्स लगेगा, ओल्ड रेजीम लें या फिर न्यू रेजीम लें। अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे से सब्सक्राइब करके अपने फोन में बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना, जिससे आपको लेटेस्ट फाइनेंस वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। तो मिलते हैं अगले एक ऐसे इंफॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक सीखते रहिए, कमाते रहिए और हमेशा की तरह खुश रहिए।